Hello students, welcome to study with concepts. So जैसे कि आप लोगों को पता है कि DFCCIL में जो ऑपरेशन and bd की जो पोस्ट है उसमें एक सब्जेक्ट है Customer Relationship Management, है ना। तो यहाँ से CRM से आपको 10 से 12 मार्क्स के क्वेश्चंस आपको exam में बिल्कुल यहाँ देखने को मिलेंगे। तो CRM की यहाँ पर हमने फर्स्ट क्लास कर चुके हैं, मींस पार्ट फर्स्ट हम लोग पढ़ चुके हैं। अब हम लोग यहाँ पर CRM का पार्ट सेकंड देखेंगे। क्लियर? चलिए, सो हम लोग यहाँ पर क्लास स्टार्ट करते हैं। क्लास स्टार्ट करने से पहले यदि अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भैया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा और बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए ताकि कोई भी क्लास हो वो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। क्लियर? चलिए पहला question देखिएगा, building long term relationships with customers is essential for any business. The application of technology to achieve CRM is a key element of e-business. So what, uh, so, uh, business, but what does CRM stands for? तो यहाँ पर हमें कहा गया है कि किसी भी व्यवसाय के लिए ग्राहकों के साथ दीर्घकालिक संबंध बनाना आवश्यक है। CRM प्राप्त करने के लिए प्रौद्योगिकी का अनुप्रयोग ई व्यवसाय का एक प्रमुख तत्व है। क्लियर? ये तो हमें पता है, ये तो हम फर्स्ट क्लास में पढ़ चुके हैं कि एक्चुअल में CRM होता क्या है, है ना। बट ये पूरी डिटेल सिर्फ इसी चीज़ के लिए बस, अ, लिखी गई है ताकि आप हमें CRM का फुल फॉर्म बता सको। तो CRM क्या होता है ये तो हम फर्स्ट क्लास में पढ़ चुके हैं और CRM का फुल फॉर्म भी हमें पता है, तो हम ये question आराम से कर सकते हैं कि CRM is stands for customer relationship management. Clear? तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ से करेक्ट। तो कहने का मतलब ये है कि पूरा घुमा फिरा के पहले तो थ्योरी लिख दी और उस, उसके बाद आखिरी में लिख दिया CRM का फुल फॉर्म बताओ। क्लियर? तो ऐसा question भी बन सकता है, इसलिए याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। There are different techniques to both initiate and build relationship with customers by using a combination of online and offline techniques. What is the customer life cycle through? Means हमें बताना है कि कस्टमर लाइफ साइकिल होता क्या है। क्लियर? सो देखिएगा, ऑनलाइन और ऑफलाइन टेक्निक के संयोजन का उपयोग करके ग्राहकों के साथ संबंध शुरू करने और बनाने दोनों के लिए अलग-अलग टेक्निक है। हालांकि ग्राहक ज-, जीवन चक्र होता क्या है हमें ये बताना है। तो देखिएगा, जो कस्टमर लाइफ साइकिल होता है वो क्या होता है, the stage each customer will go through a long term relationship with supplier, है ना। सप्लायर के साथ यहाँ पर लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप के थ्रू यहाँ पर जो उनकी स्टेज होती है वो क्या कहलाती है यहाँ पर कस्टमर लाइफ साइकिल। कुल मिला के बात यह है कि सप्लायर के साथ कस्टमरों का लंबे समय तक संबंध बने रहना ही क्या कहलाता है, कस्टमर लाइफ साइकिल कहलाती है। सो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं। The four marketing activities within the customer relationship management include customer selection, customer acquisition, customer retention plus, मतलब एक और क्या है। तो देखो यहाँ पर तीन यहाँ पर मार्केटिंग एक्टिविटीज दे रखी है question में। कौन कौन सी, कस्टमर सिलेक्शन, कस्टमर एक्विजिशन, है ना, और कस्टमर रिटेंशन। मीन्स ग्राहक चयन, ग्राहक अधिग्रहण और ग्राहक प्रतिधारणा। अब यहाँ पर चौथा क्या है वो हमें बताना है। तो देखिएगा यहाँ पर फोर मार्केटिंग एक्टिविटीज़ होती है। कितनी होती है? फोर, जिसमें से यहाँ पर लिखी है customer selection, customer acquisition, customer retention, और जो चौथी होती है वो होती है कस्टमर एक्सटेंशन। क्या होती है? रिटेंशन के बाद एक्सटेंशन। क्लियर? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। क्लियर? तो ये क्वेश्चन आपका SSC में भी पूछा गया था, इसलिए इसको ध्यान रखिएगा। क्लियर है ना? तो the four marketing activities within the customer relationship management includes, आपको चारों यहाँ पर याद रखने हैं, है ना, चारों मार्केटिंग एक्टिविटीज याद रखनी है ताकि कोई भी यहाँ पर अगर ऑप्शन में अगर छूट जाए तो वो हमें याद रहे। Customer selection, customer acquisition, customer retention और कस्टमर एक्सटेंशन। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं। Using digital communications technologies to maximize sales to existing customers and encourage continued usage on online services is known as। मौजूदा ग्राहकों को बिक्री को अधिक, बिक्री की अधिकतम करने के लिए और ऑनलाइन सेवाओं पर निरंतर उपयोग को प्रोत्साहन करने के लिए डिजिटल संचार तकनीकों का उपयोग करने के रूप में जाना जाता है। तो ये तो काफ़ी इजी है, नाम से ये समझ में आ रहा है। अगर यहाँ यूजिंग डिजिटल कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज लिखा है तो ये नाम से समझ में आ रहा है, वो क्या कहलाएगा आपका? इलेक्ट्रॉनिक CRM कहलाएगा। इलेक्ट्रॉनिक CRM कहलाएगा, इसका मतलब इलेक्ट्रॉनिक Customer Relationship Management कहलाएगा। क्लियर? ये तो बिल्कुल यहाँ पर हमें नाम से ही समझ में आ रहा है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। RACE, R A C E, is a practical framework to help marketers manage and improve the commercial value gained from digital marketing. The term stands for reach, act, see, engage. So what does C refer to? यहाँ पर हमें बताना है कि RACE एक व्यावहारिक ढांचा है जो विपणक को डिजिटल मार्केटिंग से प्राप्त वाणिज्यिक मूल्य को प्रबंधित करने और सुधारने में मदद करता है। ठीक है, यह शब्द जो है रेस मतलब आर ए सी ई, उसमें आर का फुल फॉर्म है क्या? रीच, ए का फुल फॉर्म है एक्ट, सी का हमें बताना है और ई का फुल फॉर्म है इंगेज। क्लियर? तो देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम कस्टमर तक सबसे पहले पहुँचते हैं, फिर वहाँ पर जो भी हमारी जो बातें हैं वो हम करते हैं। मीन्स रीच हो गया, एक्ट हो गया, सी से यहाँ क्या हो जाएगा? कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, और फिर उसके बाद एंगेज हो जाएगा। क्लियर? तो यहाँ पर आपका सी का जो यहाँ पर फुल फॉर्म है वो क्या हो जाएगा यहाँ पर? Convert. Clear? Means reach, act, convert, engage. Reach, act, convert, engage, ये क्या है? ये एक प्रैक्टिकल फ्रेमवर्क है। क्लियर? मार्केटर्स को यहाँ पर मैनेज करने के लिए ये क्या है? प्रैक्टिकल फ्रेमवर्क है। Reach, act, convert and engage. तो यहाँ पर आपको रेस का यहाँ पर पूरा यहाँ पर फुल फॉर्म याद रहना चाहिए, reach, act, convert and engage. Clear? तो ऑप्शन ए यहाँ पर हो जाएगा सी का फुल फॉर्म कन्वर्ट। चलो आगे बढ़ते हैं।
E-commerce managers aim to deliver the most effective mix of communications to drive traffic to their e-commerce sites. The different techniques can be characterized as. अच्छा question है, ई कॉमर्स प्रबंधकों को का लक्ष्य अपनी ई कॉमर्स साइटों पर ट्रैफिक लाने के लिए संचार का सबसे प्रभावी मिश्रण प्रदान करना है। विभिन्न तकनीक की विशेषता इस प्रकार की जा सकती है। मीन्स यहाँ पर अगर उन्हें ट्रैफिक अगर लाना है तो कैसे क्या यहाँ पर ट्रैफिक लाएंगे उनकी साइट्स पर, तो देखिएगा ऑफलाइन मार्केटिंग कम्युनिकेशन के थ्रू, ऑनलाइन मार्केटिंग कम्युनिकेशन के थ्रू, डिजिटल मीडिया चैनल्स के थ्रू, है ना। तो यहाँ पर तीनों आपके यहाँ पर ऑप्शन सही हो जाएंगे। अगर आपको अपने साइट्स पर अगर यहाँ पर अगर हैवी ट्रैफिक्स लाना है तो आप ऑफलाइन मार्केटिंग कम्युनिकेशन के थ्रू ला सकते हैं, ऑनलाइन मार्केटिंग कम्युनिकेशन के थ्रू ला सकते हैं, डिजिटल मीडिया चैनल्स के थ्रू ला सकते हैं। तो यहाँ पर ऑल ऑफ द अबव यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। Clear, option D. आगे बढ़ते हैं, मतलब इकोनॉम ये जो आपका CRM है, Customer Relationship Management, ये जो प्रैक्टिकल दुनिया जो आप देखते हो, दुनिया में जो प्रैक्टिकल चीज़ें देखते हो, है ना, बिजनेस से रिलेटेड, मार्केटिंग से रिलेटेड जो आप प्रैक्टिकल चीज़ें देखते हो, बस उसी पर यहाँ पर क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। क्लियर। और थोड़े बहुत कुछ क्वेश्चंस ऐसे रहते हैं जिसमें हमें टर्म पता होना चाहिए कि एक्चुअल मार्केटिंग में इस टर्म को कहते क्या है, मतलब इस एक्चुअल मार्केटिंग में इस टर्म का मतलब क्या है। बस कुछ कुछ टर्म्स हमें यहाँ पर ऐसे थोड़े से पता होना चाहिए। So, a marketing campaign will not be successful if the cost of acquiring site visitors and customers are too high. The term used to describe the cost of acquiring a new customer is known as. यदि साइट विजिटर और ग्राहकों को प्राप्त करने की लागत बहुत अधिक है तो मार्केटिंग अभियान सफल नहीं होगा। एक नया ग्राहक प्राप्त करने की लागत का वर्णन करने के लिए प्रयुक्त शब्द कहा जाता है। तो देखिएगा, यदि हमें एक नया कस्टमर अगर लाना है तो उसका जो प्राइस है वो कितना होगा, तो ये चीज़ सोचने के लिए, ये चीज़ बताने के लिए एक टर्म यूज़ करी जाती है जिसे क्या कहते हैं, अलाउेबल कॉस्ट पर एक्वेशन। अगर पर एक्वेशन अगर समझ में नहीं आ रहा है तो इसको यहाँ पर आप एक्शन कह सकते हो। Clear, cost per action, clear, या कॉस्ट पर कस्टमर ऐसा भी कह सकते हैं, लेकिन कस्टमर वर्ड यहाँ सही नहीं होगा, इसलिए एक्शन कह लो या फिर एक्वेशन। क्लियर। अब ये क्या है एक बार डिटेल में समझ लो। कॉस्ट पर एक्वेशन या फिर cost per action is a term used to control cost. Cost को कंट्रोल करना, a limit allowable cost per acquisition can be set within the overall marketing campaign budget. Clear. किसी भी बजट में यहाँ पर जो भी है ओवरऑल मार्केटिंग में यहाँ पर क्या करना, जो कॉस्ट है उसको कंट्रोल करना। क्लियर। अब वो कॉस्ट कैसी, क्या कंट्रोल, किस चीज़ की कंट्रोल, कि यदि आपको नया, आ, कस्टमर चाहिए तो उसको पूरा मैनेज करने में, उसको लाने में हमें यहाँ पर कितना खर्चा आएगा, ये चीज़ यहाँ पर क्या कहलाती है, उस टर्म का यूज़ क्या कहा जाता है, अलाउेबल कॉस्ट पर एक्वेशन या फिर अलाउेबल कॉस्ट पर एक्शन। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं।
The use of online and offline promotion techniques to increase the audience of a site is known as. किसी साइट की ऑडियंस बढ़ाने के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन प्रचार तकनीकों का उपयोग को कहा, क्या कहा जाता है? तो देखिए, किसी भी साइट पर यदि हमें ऑडियंस बढ़ाना है, है ना, किसी भी साइट्स पर यदि हमें ऑडियंस बढ़ाना है, चाहे ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, तो उस टेक्निक को कहा जाता है ट्रैफिक बिल्डिंग कैंपेन। क्या कहा जाता है? Traffic building campaign. ये एक प्रकार की आप मुहिम समझ लो, है ना, कैंपेन मीन्स क्या मुहिम, तो एक प्रकार की आप मुहिम समझ लो कि भाई हमें यहाँ पर ट्रैफिक बिल्डअप करना है हमारे जो भी मार्केट है, जो भी हमारा जो काम है, जो भी हमारा बिजनेस है, ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, हमें हमारे मुहिम में या हम हमें हमारे कैंपेन में क्या करना है, ट्रैफिक लाना है, ट्रैफिक बिल्डअप करना है। क्लियर? सो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा कि किसी भी साइट पर यदि हमें ऑडियंस को लाना है, है ना, ऑडियंस को बढ़ाना है, चाहे ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, तो उस टेक्निक को कहा जाता है ट्रैफिक बिल्डिंग कैंपेन। आप यहाँ पर पढ़ भी सकते हैं, वेबसाइटों तक पहुँचने वाले नए और मौजूदा दोनों ग्राहकों को बढ़ाने के लिए ट्रैफिक निर्माण अभियान या ट्रैफिक बिल्डिंग कैंपेन में विभिन्न टेक्निकों को नियोजित किया जा सकता है। यह अध्ययन करने में मदद करेगा कि खोज इंजन मीन सर्च इंजन जो है वो कैसे काम करते हैं और इनका उपयोग इंटरनेट इंजन इंटरनेट सर्च प्रोफाइल्स को बेहतर बनाने के लिए कैसे किया जा सकता है। इस टेक्निक का हम यूज़ करके सारी चीज़ों का हम पता लगा सकते हैं। क्लियर? चलो, online marketing communication include the development on online partnership and the regarded as an important part of a marketing mix. अच्छा, ये तो हो गया क्या, ये question नहीं हुआ है ना, ठीक है। Marketing mix, there are three key types of online partnerships, link building, affiliate marketing and one another. मतलब यहाँ पर हमें ऑनलाइन पार्टनरशिप के तीन टाइप्स यहाँ पर हमें बताने हैं। दो तो question में लिखे हैं, तीसरा टाइप हमें बताना है ऑनलाइन पार्टनरशिप का। तो पहला टाइप है यहाँ पर क्या, लिंक बिल्डिंग, दूसरा टाइप है एफिलिएट मार्केटिंग और तीसरा क्या है। तो एक बार हम हिंदी में भी question पढ़ लेते हैं, फिर मैं आपको आंसर बताता हूँ। ऑनलाइन मार्केटिंग संचार में ऑनलाइन साझेदारी का विकास शामिल है और इसे मार्केटिंग मिक्स का एक महत्वपूर्ण हिस्सा माना जाता है। ऑनलाइन साझेदारी के तीन प्रमुख प्रकार हैं, लिंक बिल्डिंग, एफिलिएट मार्केटिंग और एक अन्य। तो वो अन्य, वो दूसरा कौन सा है, वो तीसरा कौन सा है, वो हमें बताना है। सो देखिएगा, ऑनलाइन पार्टनरशिप के तीन टाइप्स हैं। पहला है लिंक बिल्डिंग, दूसरा है एफिलिएट मार्केटिंग और तीसरा है ऑनलाइन स्पॉन्सरशिप। क्लियर? तो इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा। कोई भी अगर आपसे जनरली भी पूछ ले कि ऑनलाइन पार्टनरशिप का जो है वो तीन टाइप्स कौन कौन से हैं, तो लिंक बिल्डिंग है, दूसरा एफिलिएट मार्केटिंग है, है ना, जो अमेजोन पर जो एफिलिएट मार्केटिंग चलती है वो, है ना, और तीसरा क्या है, ऑनलाइन स्पॉन्सरशिप। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
In relationship stakeholders of business are customers and suppliers. व्यापार में डैश संबंध हितधारक ग्राहक और आपूर्तिकर्ता हैं। ठीक है, तो देखिए, तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि स्टेक होल्डर्स जो है वो दो टाइप्स के यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। क्लियर? स्टेक होल्डर्स मैं शॉर्ट में लिख ले रहा हूँ, स्टेक होल्डर्स। पहला होता है इंटरनल स्टेक होल्डर्स और दूसरा होता है एक्सटर्नल स्टेक होल्डर्स। अब बस आपको यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ यही चीज़ बस ध्यान में रखनी है कि इंटरनल स्टेक होल्डर्स में कौन आते हैं और एक्सटर्नल स्टेक होल्डर्स में कौन आते हैं। सो देखिएगा, इंटरनल स्टेक होल्डर्स में एम्प्लॉयज़ है ना, किसी भी कंपनी के एम्प्लॉयज़ हो गए, किसी भी कंपनी के मैनेजर और किसी भी कंपनी के ओनर्स, ये आपके इंटरनल स्टेक होल्डर्स में आएंगे। क्लियर? एक्सटर्नल स्टेक होल्डर्स में कौन-कौन आएंगे? कंपनी के सप्लायर्स, कस्टमर्स, क्लियर, उसी प्रकार से society, society, government, government, creditors जो होते हैं वो, शेयर होल्डर्स जो होते हैं वो, तो ये सारे आपके किस में आएंगे? एक्सटर्नल स्टेक होल्डर्स में आएंगे। क्लियर? तो बस यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ इतनी ही चीजें ध्यान में रखनी है क्या कि इंटरनल स्टेक होल्डर्स में आते हैं कौन-कौन? इंटरनल स्टेक होल्डर्स में आते हैं एम्प्लॉयज, मैनेजर एंड ओनर्स, और एक्सटर्नल स्टेक होल्डर्स में आते हैं suppliers, customer, society, government, creditors and share holders. Clear? तो यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि कस्टमर और सप्लायर्स जो हैं वो कौन से स्टेक होल्डर्स में आते हैं, इस प्रकार से आप इसे समझिए। तो ये आते हैं एक्सटर्नल स्टेक होल्डर्स में। Clear? E S H, external stakeholders. Clear? चलिए आगे बढ़ते हैं। In C R M, in C R M, which team solve as interdepartmental conflict and work for common benefit of the organization? CRM में, Customer Relationship Management में कौन सी टीम अंतर विभागीय मतभेद को हल करती है और संगठन के सामान्य लाभ के लिए काम करती है? तो देखिएगा, वो एक इंटरनल टीम होती है जिसका नाम है strategic internal marketing team. Clear? क्या है? Strategic internal marketing team. ये सभी ऑर्गेनाइजेशन में, ये सभी मार्केटिंग, ये सभी कंपनियों में होती है एक टीम जो कि क्या है? Strategic internal marketing. ये क्या करती है? ये जितने भी इंटरनल जो मतभेद होती हैं आपस में, है ना, आपस के डिपार्टमेंट्स में या आपस के लोगों में, तो उसमें क्या करती है, उन्हें सॉल्व करती है और जो ऑर्गेनाइजेशन के जो बेनिफिट्स हैं, है ना, ऑर्गेनाइजेशन के जो बेनिफिट्स हैं उन पर काम करती है। क्लियर? तो उस टीम का नाम क्या है? Strategic internal marketing team. ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। A value chain assessment methodology that gives a better understanding of one's interaction with customer is. एक मूल्य श्रृंखला मूल्यांकन पद्धति जो ग्राहकों के से साथ बातचीत के बेहतर समझ देती है वह है। तो देखिएगा, एक वैल्यू चेन असेसमेंट जो कि किसी कस्टमर के साथ, है ना, किसी भी कस्टमर के साथ एक बेहतर समझ हमें देती है कि भाई उसके कस्टमर के रिक्वायरमेंट क्या है, है ना, उसको कितनी कॉस्ट में कोई प्रोडक्ट चाहिए, उसको डिलीवरी कब तक चाहिए, उसको क्वालिटी कैसी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें जो हमें इंटरेक्ट करती हैं उस मेथड मेथडोलॉजी या फिर आप ऐसा कह सकते हैं उस पद्धति को हम यहाँ पर क्या कह सकते हैं, कस्टमर परसेप्शन एनालिसिस या ग्राहक धारणा विश्लेषण। क्लियर? तो बिल्कुल यहाँ पर आपका ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। A value chain assessment methodology that gives a better understanding of one's interaction with customer is customer perception analysis. Clear? चलो नाम से ही बिल्कुल यहाँ पर समझ में आ रहा है। आगे बढ़ते हैं। Dash aims to maximise the number of sales by constantly attracting new customers rather than encouraging repeat purchases with the buyer. Dash का उद्देश्य खरीदार के साथ बार-बार खरीदारी को प्रोत्साहित करने के बजाय लगातार नए ग्राहकों को आकर्षित करके बिक्री की संख्या को अधिकतम करना है। तो उसे हम क्या कहेंगे? तो देखिए उसे हम कहेंगे ट्रांजैक्शनल मार्केटिंग, लेन देन विपणन। ठीक है, जो ट्रांजैक्शनल मार्केटिंग होती है उसका उद्देश्य ही यही है कि खरीदार के साथ बार-बार खरीदारी को प्रोत्साहित करने के बजाय लगातार नए ग्राहकों को आकर्षित करके बिक्री की संख्या को अधिकतम करना है। क्लियर? मतलब नए नए कस्टमर्स लाके उनके प्रोडक्ट्स को बेचना ही यहाँ पर क्या कहलाता है, ट्रांजैक्शनल मार्केटिंग कहलाती है। क्लियर? नए नए कस्टमर्स लाओ और उन्हें अपना प्रोडक्ट बेचो, यही क्या होता है, ट्रांजैक्शनल मार्केटिंग कहलाती है। तो बस यही यहाँ पर हमसे पूछा था कि dash aims to maximise means transactional marketing aims to maximise the number of sales by constantly attracting new customers rather than encouraging repeat purchases with the buyer. Clear? चलो आगे बढ़ते हैं। तो यही थे दोस्तों आज के हमारे यहाँ पर क्वेश्चंस, है ना। अब जैसे कि यहाँ पर ये जो लिखे हैं रिलेशनशिप मार्केटिंग क्या होता है ये भी हमें जानना ज़रूरी है। तो देखो यहाँ पर मैं एक एक आपको बता देता हूँ। देखिए ये जो रिलेशनशिप मार्केटिंग होती है, ये रिलेशनशिप मार्केटिंग क्या करेगी कि जो भी आपकी प्रॉफिटेबिलिटी है उन्हें क्या करेगी, मेंटेन करेगी, है ना। जो भी आपको प्रॉफिटेबिलिटी रहेगी उसे क्या करेगी, मेंटेन करेगी और और कस्टमर के साथ लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप बनाना चाहेगी, है ना। ये दो काम करती है, जितने भी प्रॉफिट्स हो रहे हैं उन्हें यहाँ पर मेंटेन रखेगी, है ना। जितने भी कस्टमर के थ्रू यहाँ पर जितने भी प्रॉफिट हो रहा है कंपनी में उसको यहाँ पर मेंटेन रखेगी और कस्टमर के साथ लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप बनाना चाहेगी। ये काम है रिलेशनशिप मार्केटिंग का। प्रोएक्टिव मार्केटिंग का क्या है, तो देखिएगा यहाँ पर प्रोएक्टिव मार्केटिंग को हम कैसे समझ सकते हैं कि प्रोएक्टिव मार्केटिंग जो है वो हमेशा क्या करती है, नए नए प्रोडक्ट्स को यहाँ पर बनाने की कोशिश करती है, नई नई सर्विसेज यहाँ पर लाने की कोशिश करती है। किसके लिए, कस्टमर्स के लिए।
ये प्रोएक्टिव मार्केटिंग का काम है। क्या है प्रोएक्टिव मार्केटिंग का काम? कि नए नए प्रोडक्ट्स बनाओ, नए नए प्रोडक्ट्स की डिज़ाइन करो, है ना, नए नए यहाँ पर सर्विसेज अपने कस्टमरों को, कस्टमरों के लिए बनाने की कोशिश करो। ये प्रोएक्टिव मार्केटिंग का काम है। ट्रांजैक्शनल मार्केटिंग का हम लोगों ने समझ लिया है ना कि ये नए नए कस्टमरों को लाके अपना प्रोडक्ट जो है वो बेचती है। क्लियर? पुराने कस्टमर बार बार यूज़ नहीं करना चाहती है, नए नए कस्टमरों अपने नए नए कस्टमर्स बनाना चाहती है और उन्हें अपने प्रोडक्ट्स बेचना चाहती है। ये ट्रांजैक्शनल मार्केटिंग का काम है। उसी प्रकार से अकाउंटेबल मार्केटिंग को हम क्या कह सकते हैं कि देखिएगा अकाउंटेबल मार्केटिंग क्या करेगी, आ, कस्टमर को इनकरेज करेगी, है ना, जो जो नए नए कस्टमर्स होंगे उन्हें इनकरेज करेगी उनकी ऑर्गेनाइजेशन में, उनकी कंपनी में लॉन्ग टर्म के लिए रिलेशनशिप बनाने के लिए और साथ ही साथ उनका जो प्रोडक्ट है उस पर रिव्यू पाने के लिए। ये अकाउंटेबल मार्केटिंग का यहाँ पर काम रहता है। क्लियर? ये चीज़ कहने का मतलब यह है कि कस्टमरों की जो आवश्यकता है उन पर क्या करती है, उन्हें मतलब इनकरेज करती है कस्टमरों को, जैसे भी उनके प्रोडक्ट्स की जो रिक्वायरमेंट होती है उस हिसाब से। क्लियर? ये अकाउंटेबल मार्केटिंग का काम है। क्लियर? तो यहाँ पर हमें रिलेशनशिप मार्केटिंग भी जानना ज़रूरी था, प्रोएक्टिव भी जानना ज़रूरी था, ट्रांजैक्शनल और अकाउंटेबल भी जानना ज़रूरी था। क्लियर? इसलिए मैंने यहाँ पर आपको थ्योरी के फॉर्म में यहाँ पर आपको मैंने बता दिया। क्लियर? चलिए, सो आज के लिए अपन लोग इतना रखते हैं, है ना। इसकी जो पीडीएफ है वो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा और टेलीग्राम चैनल की जो लिंक है वो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, तो जल्दी से जाके आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। और यदि अभी तक अगर आप लोगों ने Testseries नहीं ली है तो आप टेस्ट बुक की आप लोग Testseries ले सकते हैं, मुझे उसकी Testseries अच्छी लगी, है ना। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेस्ट बुक की यहाँ पर मैं लिंक भी दे दिया है, वहाँ से जाके आप Testseries जो है वो Purchase कर सकते हैं उसकी, है ना। और अगर आपको डिस्काउंट चाहिए Testseries में तो नीचे एक कूपन कोड भी दिया है, तो वो भी आप लगा लेंगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए, सो आज की अगर आपको यहाँ पर क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा क्लास कैसी लगी। और अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ भी है, आपके जितने भी स्टूडेंट है, करीबन अगर आप एक स्टूडेंट के कम से कम यहाँ पर पचास साठ तो दोस्त होंगे ही, चलो पचास साठ नहीं है तो बीस से तीस दोस्त तो होंगे ही, तो क्यों ना आप बीस से तीस दोस्तों को अपनी जो चैनल की लिंक है वो शेयर कर दो, तो उन लोग क्या कर लेंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे, है ना। और उन्हें बेल आइकन को क्लिक करने को भी बोल देना। क्लियर हो गया? ठीक है। तो आप लोग से एक रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करिएगा चैनल को, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए हम लोग इतना रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जब तक ले बाय बाय, टेक केयर।